अलो नमस्कार जातियों कैसे हैं आप लोग मैं करन चौधरी आप सभी का मोवी सिच्छा पर हार दिख स्वागत करता हूँ नेंदन करता हूँ तो जो उम्मीद है आप मस्त होंगे बिन्दास होंगे बढ़िया होंगे और लोग तंत्र में खुद को इंजोय कर रहे होंगे आज की पॉलिटिकल साइंस की क्लास में आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले वो टॉपिक है लोग तंत्र यकीन मानी आपको बेहत मज़ा आने वाला आज के टॉपिक में क्योंकि आपकी दैनिक लाइप से जुड़ा हुआ टॉपिक है आप अपने दैनिक जीवन में इस टॉपिक का आनंद महसूस करते हैं और हमेशा आप यह सुचते रहते हैं कि लोग तंत्र अगर भारत में नहीं होता तो आपकी दसा और दिसा कैसी होती है तो आज की क्लास में बिंदास तरीके से आप पढ़ोगे टॉपिक का नाम है लोग तंत्र इंपोर्टन टॉपिक है इसका से प्रश्ण जो है आईजीपी में मिलता है आपको और इससे प्रश्ण आपको पॉलिटिकल थौड में भी मिलता है ये बेस्टन पॉलिटिकल थौड में भी है इसका जिक्र आपको इंडियन पॉलिटिकल थौड में भी देखने को मिलता है तो एक प्रकार से ऐसा टॉपिक जैसे आपने सुनाए न कि आलू के बिना कोई सबजी नहीं बनती है जनरली अब पनीर बनाओगे तो बनी जाएगा उसी प्रकार से ऐसा टॉपिक है ये लोगतंतर के जिसके बिना जनरली कोई चीज प्रिप्यर नहीं होती है तो चलिए शुरुबात करते हैं इस टॉपिक की बिंदास तरीका से भैतरीन तरीका से आप टॉपिक को समझेंगे पढ़ेंगे जानेंगे इसकी कौनसी कौनसी डैमेंशने इन सभी के बारें बातचीत करेंगे तो आएए आपका मैं क्लास में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ तो जो लोगतंतर का टॉपिक है डेमोक्रेसी का टॉपिक है आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर एक इमेज है पतली सी प्यारी सी इमेज आपको नज़र आ रही है यह कहा जा रहा है कि बोट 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 यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि लोग क्या कर रहे county of California में बोट डाल रहे है, यहाँ पर कह रहे है democracy cannot be based on lies यह लोगतंत्र की अवाज है कोई उसे दवाने की कोसिस कर रहा है, यह कह रहे है democracy, pink democracy अरे इन तस्वीरों से, इन फोटों से आप democracy का इतिहास reflect कर रहे है कहीं लोगतंत्र दवाया जा रहा है तो कहीं महलाएं कह रही है कि लोगतंत्र में महलाओं का अधिक party से पिसन होना चाहिए तो कई प्रकार की लोगतंत्र की जो अवधारणा है वो आपको बरतमान में देखने को मिल रही है, तो आईए अब बड़े बिंदास तरीके से आपको मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ कि किस प्रकार से आपकी एक्जाम में यह तो मिल साफ के बारे में लेखा है जो अनिस्ट्रड मिल साफ कुछ कह रहे हैं उनकी बाते यां लिखी हुई है मैं आपको अब लोगतंत्र के बारे में ABCD बताता हूँ कि लोगतंत्र है क्या आप सभी बड़े हुस्यार विद्यारत ही है और होस समय से त्यारी कर रहे हैं तो लोगतंत्र की परिवासा आप सभी 9th क्लास से पढ़ना सुरू कर देते हैं लोगतंत्र क्या है लोगों का तंत्र है गवर्मेंट आप दी पीपल बाई दी पीपल फॉर दी पीपल परन्त ये सारी चीजें अब्राहम लिंकन साब की परिवासा ये आपको एक प्रकार से एक लेवल तक ही समेट कर रख देती है ये संपूर लोगतंत्र की जो महत्त है वो आपको इस परिवासा के माद्यम से नजर नहीं आएगा तो फिर आप पूछेंगे गुरुजी लोगतंत्र के बारे में कैसे पढ़ा जाता है तो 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 अलग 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 डैमिंसन है जब आप डैमोक्रेसी को पढ़ोगे UGC NET के लिए या राजिस्तान फर्स्ट ग्रेड के लिए या किसी अन्य परिच्छा के लिए तो इसी अलग अलग प्रकार के परशना आपके एक्जाम में आपको देखने को मिलेंगे तो चलिए शुरवात करते हैं पहले साब्दिक अर्थ के साथ कि what is the meaning of the democracy and why the democracy is the best system of governance in this present era गुड इवनिंग जी निसान जी बियनलम 2021 जी ठीक है बहुत बढ़िया आप सभी को गुड इवनिंग नमस्कार स्वागत दिवागर कुमार जी निसानत कुमार जी all are welcome in my class कमेंट कम करें लिखें जादा ठीक है पंडे एक्जाम में सही रहता है कि चैट्रेट बढ़ा दो यहाँ UPSC और UGC नेट पढ़ रहे हो तो बी प्रॉपर स्टुडेंट नो भी लाइक देट के बहुत सिंपल तरीका से पढ़ा ही करें चीजों को समझें किस प्रकारते चीज़ें चलती है आम जनता समझो आम जनता को सासन के मामलों में भाग लेने का अदिकार नहीं था आप सभी जानते हैं कि जब राजा महराजाओं का युग था उस समय आम जनता जब सुरुवात की बात करोगे जब दुनिया बनाई गई थी तो मानव का इतिहास निरंकुस इतिहास हुआ करता था और निरंकुस था राजा महराजाओं में निवास करती थी राजा महराजा मानव के उपर निरंकुस प्रकार से सासन किया करते थे ऐसा इतिहास था मानव की पूर्व सब्यताओं का पर बरतमान में आप देखते हैं इतने समय का जो बदलाव है कहाँ निरंकुस समाज हुआ करता था कहाँ लोकतांतरिक समाज है कहाँ निरंकुस राज हुआ करता था कहाँ आज लोक कल्यार कारी राज है कहाँ आप पहले राज को टेक्स देते थे किसी अधर चीज़ का आज राज आपको सेवा दे रहा है तो कितना बड़ा अंतर है कितना बड़ा डिफरेंस है इस चीज में जो आपको देखने को मिल रहा है This class is useful for TGT, PGT, UGC, NET and other competitive exams which are conducted by any higher education commission of any state in India including UGC, NET conducted by NTA ठीक है, सभी के लिए उप्योगी है तो अब कैसे बना तो पहला इत्यास ऐसा था उसमें बानव को भाग लेने का अधिकार नहीं था बलकि सासक के अधिकारों की मदद से अपनी इच्छा नुसार सासन करता था जो चाहता था आप पुरानी बात करेंगे चाहे उस समय भारत में अकवर था आप बिस्व की बात करेंगे तो उस समय कोई दुनिया में जहां का भी राजा रहा हो परन तो सासक निरंकुस हुआ करता था चाहे वो आप बात कर ले आप बिडेन की बात कर ले किंग जोन की बात कर ले उसे पहले पीछे किसकी बात कर ले लेकिन सासक हमेशा निरंकुस ही रहे है निरंकुस था कि सासक के खिलाब जो आवाज उठी और धीरे धीरे जनता के पास अपने स्वेक के लिए निरंडे लेने की जो बरतमान में अधिकार है इसी को आप लोकतंतर के रूप में परवासित कर सकते हैं कि निरंडे निर्मार की प्रिक्रिया में जनता की सहवागता ही एक प्रकार से लोकतंतर है परन्तो इसकी कई सारे डैमेंसन हैं तो बाबु भहिया, दोस्त, मित्र एक बार जरा ऐसे समझो आदुनिक युग में लोकतंतर बिवस्ता लोकप्रिय हुई है कि आदुनिक युग को लोकतंतर का युग कहा जाता है ये बात बिलकूल ठीक है कि जो प्रिजेंट एरा है आप सहाब जिस दुनिया में रह रहे हैं ना वो दुनिया लोकतंतर की दुनिया है सहाब आप जिस दुनिया में पैदा हुए उस दुनिया में सहाब आप जब पैदा हुए तो आपके मात पिताने बर्फी वांटी मिठाई वांटी लड़ू वांटे फुत्र का जनम हुआ है पुत्री का जनम हुआ है पर सहाब याद करो बातें आज से 500 साल पहले की बात याद कर लो बड़ी बात कह दी 200 साल भी बहुत बड़ी बात है उस समय जन संक्या का नेंत्र भी राज जी के हाट में वहा करता था और स्वतंत्र था आज बरत्मान में जिस दुनिया में आप पैदा हुए हो, जिस दुनिया में आपने अपनी पहली सांस लिये यह लोकतंतर की दुनिया है बरत्मान जो यूग है लोकतंतर का यूग है अब आप कहें, गुरु जी कुशन कैसे बनता है तो बड़ा कुशन देको यहां से आता है लोकतंतर जो है अंगरेजी भासा के सब्द डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी यूनानी भासा के सब्द यहां से प्रशन बनता है कि डेमोक्रेसी जो है यह किन दो सब्दों से मिलकर बना है तो मैं बंडे में भी पढ़ा देता हूँ आप लोगों को जो बच्चा इच बिद्यारती त्यारी करते है UPSC की, PCS की इन सभी परिच्चाओं में के Demos और Cardia दो सब्दों से बिलकर जो है ये बना है एक होता है Demos और दूसरा है Cretia और Demos का मतलब होता है जनता और प्यारे बच्चे Cretia या काटिया इस सब्द का मतलब होता है सासन तो Democracy का जो साब्दिक अर्थ है वो क्या है अरे जो उड़ से बोलो गुरुजी जनता का सासन जनता का सासन जनता का सासन ये है Democracy का मतलब तो लोगतंतर का साब्दे कर्थ हुआ जनता का सासन या प्रजा का सासन ही क्या है वर्तमान में आप इसको लोगतंतर कहते हैं तो जो विद्यारती M.A. कर रहे हैं B.A. कर रहे हैं जन्हें किसी प्रकार की परिच्चा देनी है वो यहां से ऐसे लिख सकते हैं जो विद्यारती UGC NET कर रहे हैं उनके लिए प्रशन बनता है कि Demo's जो है वो कौन सी भासा का सब्द है तो यूनानी भासा का सब्द है हालंकि बहुत बेसिक बाते हो चुकी हैं आजकल परिच्चाओं में MCQ टैब में नहीं पूछी जाती हैं परंद जो विद्यारती B.A.M.A. या इस परकार की पड़ाई कर रहे हैं उसमें यहां से सीधा आप लोगतंतर की परिवासा से लिखना सुरू करोगे तो एक्जामनर का मन मस्तिस्क गदगद हो जाता है कि विद्यारती को इतना ग्यान है जिसको अपने सब्दों के माद्यम से इस परकार से कौपिव परो रहा है तो आपके व्यक्तुत को लेखन सहली को प्रभाव सील ढंग से दरसाने का कारे करता है अगर आप सुरू में इस परकार की परिवासा के साथ अपने आंसर के सुरुवात करते हो या इन चीजों के बारे में आप उसको बताते हो तो आपका परभाव बड़ा अच्छा नजर आता है यहां तक कोई डाउट किसी को गुरु जी बताओ गुडीवनिंग, रादे रादे जै हिंद, सभी को नमस्कार चलिए, स्वागतम आईए अगला है सीले की अब लोगतंत्र की बिविन परकार की परिवासा है है जैसे आप भाई साभ आप सभी जानते हैं डाइसी के बारे में आप सभी जानते हैं अब ब्राम लिंकन के बारे में बाई बच्पन से आप एक परिवासा पढ़ रहे हो सहाब आपने हमेशा पढ़ाए Government of the people by the people for the people तो Lincoln की परिवासा है लेकिन जब आप UGC net की त्यारी कर रहे हो जब आप Political Science की त्यारी कर रहे हो उस समय की परिवासाएं बदल जाती है उस समय की परिवासाएं आपको बिविन राजनीतिक विचारकों की परिवासाएं पूछी जाती है किसने लोगतंतर को बाज कह दिया कौन कहता है लोगतंतर मूर्खों का तंतर है या कथन किसका है तो पहले I would like to explain you कि जिन राजनीतिक चिंतकों ने लोगतंतर का समर्थन किया है बाई एक बात तो आप समझ लो लोगतंतर क्या है सासन की प्रणाली है आपने बहुत प्रकार की सासन की प्रणाली के बारे में सुना है जिसे लोगतंतर है राजतंतर है ओटोक्रेसी है ब्यूरोक्रेसी आपने सुनी है आपने इनके बारे में सुना है, तो what the democracy, democracy is also, क्या है, सासन की प्रडाली है लोकतंत्र, और लोकतंत्र सासन की प्रडाली है, तो प्रडाली में आपको क्या करना पड़ता है, कि जनता जिस सासन में अपनी भागेदारी करें लोकतंत्रे, जिसमें राजा जनता को सासित करें, राज तंत्रें जिसमें किसी की ना चलती हो, एक ही आदमी सभी का बापो, बोलो मुगेंबो की तरें, तो क्या है, निरनकुस तंत्रें, और आपने पिच्चर देएक मूवी आई थी वह समय पहले, टेक्निकल्टी में एक पिच्चर आई थी, वह समय पहले, गेंग्सो वासेपुर, तो उसमें गेंग्सो वासेपुर में, वो जो एक लड़का होता है, जिसका पिताजी MLA बनता है, वो देखा, अपने बच्चे से क्या कहता है, तुम सुदर जाओ, तुम कुछ नहीं जानते हो, तो उसका जो लड़का है, क्या नाम है उसका? कुछ यार है? किसी को? डेविड नहीं, वो दूसरा है, वो अपने बच्चे से कहता है, तुम कुछ नहीं कर पाओगे, तो क्या है? वो ऐसा है कि उसे कहते हैं, बेसिकली, कि बाप, कुछ तो बेटा भी, सासन का भागेदारी चाहता था, तो पिच्चरों से, मूवियों से, आपको रिफ्लेक्शन होता है, कि सासन के कितनी पढ़ाली है, तो किसी व्यक्ती ने लोगतंतर को अच्छा माना है, जो पुराने राजनितिक विचारक है, पलेटो है, अरस्त्रोटल है, यह लोगतंतर को अच्छा नहीं मानते थे, तो पहले मैं अनके बारे में बात करूँगा, जो लोगतंतर को अच्छा मानते थे, क्योंकि आपको जब भी चीज लिखनी होती है, तो आप positive और negative दोनों विचार उसके बारे में आप बताते हुए point को दरसाते हो तो पहला राजनितिक विचार किसमें सीले लिया है हमने सीले कहता है ये कुसिन कई बार exam में पूछा गया है UGC net में कई बार आया है कि लोक तंत्र एक ऐसी सरकार है जिसमें हर एक व्यक्ति का एक हिस्सा हो मतलब ये क्या दिखाता है ये दिखाता है कि लोक तंत्र एक प्रकार की सरकार है जिसमें हर एक व्यक्ति का एक हिस्सा हो आप उसे कहते हैं लोक तंत्र ठीक है ये सीले का कथन है तो आप से सीधा पूछे जाएगा कि लोगतंतर एक ऐसी सरकार जिसमें हर एक व्यक्ति का एक हिस्सा हो वो किसका कतन है आप कहेंगे सीले का कतन है अब एक कतन सत्य क्यूं है UP में सहाब चुनाब है और BJP एकदम तर्रा रही है तर्रा समस्तर एकदम मतलब टाइट हम जीतेंगे और उदर से यादव जी कह रहे हैं कि नाई हम जीतेंगे जीतेंगे कोन ये निर्दारित कोन करेगा जंता करेगी तो सासक बनने के लिए योगी बावा कह रहे है कि हम फिर बनेंगे और उधर से यादब जी कह रहे हैं कि हम बनेंगे तो सासक बनना सब चाहते हैं लेकिन उस सासक में जनता की भागेदारी है आप इस बात को समझो आज आपका जो बोट है क्योंकि इंडिया में पॉलिटीकल एक्कॉलिटी है राजनीतिक समानता इस्टावलिस करीगी है आपके बोट का वेल्यू अम्मानी के बोट का वेल्यू बरावर है और आपके बोट के वेल्यू के माद्यम से सरकार का गठन होगा और ऐसी सरकार जिसमें हर व्यक्ती का हिस्सा हो तो जब योगी बाबा या जब फिर यादव जी बनेंगे मुख्य मंत्री तो आप कह सकोगे कि चचा एक बोट तो मैंने भी दिया था परण तो यह बात ब्यवार में नहीं है, ब्यवार में नेताओं को लगता है कि एक बोट का क्या वैल्यू है वो तब पता जलता है जब नेता है एक बोट से फेल होते हैं तो सरकार में भी आपकी भागेदारी है ऐसा सीले ने कहा था ठीक है बीर लाँ साम के रहे हैं भाग छे के बाद पॉलिटी पढ़ाई है फ्री वाई साब पॉलिटी का जो बहच है वो मैंने फ्री से भी कम में कर रखा है फ्री में तो आपका डेली आओगे पता नी क्या वनेगे कि सिस्टम है वो एक साथ और गया था तो इक तकनीकी सम परेफ जुआ यह तो ब्रत्मा लोगत टंतर का जमाना है लेकित टकनीकी आवी दमना आप सब हम bossu अभीिरय माध्या धिन आपको भी यह अपक्छय रखनी होगि आ पको भी इतना मान के चलना होगा कि सुर् अगर कुछ होता है तो वहिया यह तकनीकी का जमाना है, इसमें कुछ भूने की संभावने अवस्य रहती है, तो चलिए बिना डायं बेस्ट करें, हम पॉंट पे आते हैं, तो आप समझ के होंगे दो बात हैं मेरी जान चुके आप सीले कहता है कि लोकतंत्र एक ऐसी सरकार है जिसमें हर एक व्यक्ति का हिस्सा हो और डाइसी के कथन के नुसार लोकतंत्र वह सासन प्रणा लिये जिसमें सासक वर्ग राष्ट्र का एक प्रमुख हिस्सा हो अब सीले की बात आपकी समझ में आच चुकी होगी कि लोकतंत्र सरकार कैसी है जिसमें हर एक व्यक्ति का एक इस्सा हो मतलब आपका एक हिस्सा है सहाब आपका एक वेल्यू है सहाब आप खुद एक हिस्सा उसमें रखके चलते हैं ये see l'ay कहता है कि आपका एक खुद का वेलिवे आपका साहब एक खुद का हिस्सा है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया गुड़ चलो एक बार जल्दी से क्लास को सेर कर देंगे सभी के सभी additionally based देंगे उनको जिनको जरूरत है फुकरों को नहीं चलिए साब जल्दी जल्दी कीजिए फुकरे हम उनसे कहते हैं कभी बुरा मत मान जाएगा आप फुकरे नहीं है फुकरे वो लोग होते हैं जो आनंद की चरम सीमा प्राप्त करने के लिए कुछ भी देख लेते हैं आजकल यूटूब पर चलता है ठीक है तो बरतमान में खुद का यूटूब चैनल क्रिएट ना करें यूटूब क्रिएट करें खुद का कॉंटेंट आपको क्या देखना है इसके लिए आप अवस्य तोर पर अपना एक सिस्टम बना कर रखें आप बहुत अधिक आवस्यक हो जाता है तो स्पीड से सभी के सभी साथी क्लास में चुड़ जाएंगे बहुत स्पीड से सभी के सभी बापस आएंगे ग्रेट चलिए आईए सहाब तो मैंने क्या का अब डाइसी के अनुसार लोकतंत्र वह सासन है डाइसी कहता है कि लोकतंत्र वह सासन प्रणा लिये जिसमें सासक वर्ग का राष्ट प्रमुक हिस्सा हो क्या कहता है कि जिसमें सासक वर्ग का राष्ट प्रमुक क्या हो हिस्सा हो अब आप कैसे बोलेंगे डाइसी कहता है कि लोकतंत्र वो सासन प्रणाली है ठीक है यह तो एक पॉइंट हो गया जिसमें सासक वर्ग राष्ट का एक प्रमुख हिस्सा हो इसका मतलब क्या हुआ इसका प्रमुख यह हुआ कि जो आपके उपर सासन करने वाले लोग हैं डाइसी के एकोडिंग वो आप में से होने चाहिए सासक वर्ग राष्ट का एक प्रमुख हिस्सा हो मतलब आप में से ही सासक बनने चाहिए सहाब आप बनने चीए MP, आप बनने चीए MLA मोधी सहाब आप कह देते हो देखो राजनिती विज्ञान की विध्यारती की तरह सोचो राजनिती विज्ञान का विध्यारती जब कोई कहेगा कि भारत में चाãy suppose वाला अगर प्रदाःं मंत्री है तो कोई सामाने व्यक्ति है सोचेगा कि भारत का कोई level नहीं है लेकिर राजनीती विज्ञान का विद्यारती को यह सोचना चाहिए कि सहाव देखो हमारे देश के लोकतंत्र को जाँ चाय वाला भी प्रधान मंत्री बन सकता है यही कहता है डाइसी कि लोकतंत्र हुआ सासन प्रणाली है मतलब ऐसा नहीं कि बाहर से कोई आ गया अकवर बुलंगरेज की बाहर से आये देखो सासक हमिसा रहेंगे ऐसा नहीं है कि आज आप फ्री हो बाहिस साब आप तो जनमजात सासदोनी के लिए पैदा हुए हो आज भी हमारे उपर सासक कोन है अगर मैं सासक की बात करूँ तो सासन जो है हमारे उपर वो आप देख सकते हो गवर्मेंट कर रही है सासन परंतु साब अंतर क्या है अंतर ये है कि जो बाबर था जो अंग्रेज थे ये वो लोग नहीं है ये हमारे ही लोग हैं हमें से ही एक हैं देखो मैं पहले पक्ष की बातें कर रहा हूँ कि the moment you are going to write in a favor of democracy जब लोग तंतर के पक्ष में बातें बताएंगे तो आप इन इन थिंकरों की बारे में बातचित कहेंगे इन थिंकरों की बारे में बातचित कहेंगे ठीए ये डाइसी कहता है ये डाइसी का photo है तो आप आप से पूछा जया UGC net में कि सीले लोगतंतर के समर्थक है आप ये कह सकते हैं सीले लोगतंतर का समर्थक है डाइसी ये भी लोगतंतर का समर्थक एक प्रकार से आपको देखने को मिलेगा इसके लावा यूनान के प्रशिद लेखक रे हरोडोटस इनके बारे में सभी ने सुना होगा लोगतंतर को ऐसा सासन बताया है जिसमें सबसे उच सकती सभी लोगों के पास होती है इसका मतलब क्या हुआ तो ये जो हरोडोस कहता है कि ये ऐसा सासन प्रणाली है जिसमें सबसे उची सकती सभी लोगों के पास आपको देखती नजर आएगी अब सबसे उची सकती क्या है बाई जनता की सकती है सासन की सकती है, सबी लोगों में सब सुन सकती बटी हुई है ये कहता है तो ये भी कथन कभी के भी एक्जाम में बनता है पूछा जाता है Lord Bryce कहते हैं, वह सासन जिसमें राज्य की सत्ता पूरे समाज के हातों में हो किसी बिसेस वर्ग या सिरेडी के पास नहीं हो, तो बरतमान में आप क्या देखते हो कि भाई भारत में आपको क्या लगता है गुजरात बालों की सरकार है आपको ऐसा लगता है बेवार में ऐसा है नहीं कि गुजरात बालों की सरकार है आपको क्या लगता है कि उत्परदेश में अगर बन गए भहिया, मुख्य मंतरी तो का सरकार गोवन्स वालों की होगी, ऐसा नहीं है लगता है आपको तो इसी कतन को कौन कहता है लौड ब्राइस कहता है जिसमें राज की सत्था पूरे समाज के हातों में हो अब समाज के हातों में कैसे देखो भारत में तो आप तीन तरीका से देखो तीन लेबल पर हमारे देश में सरकार का फॉरमेशन है एक तो लोवर लेबल पर सरकार का फॉरमेशन है जहां आपका कोई भाया, प्रधान बनता है आपका कोई चाचा, प्रधान सवा का जिला पंचायत का सदस्य बनता है और विधायक जो है वो भी आप लोगों की जन्ता में से होते हैं MP जो हैं वो भी आपके राज्य से आपके जिले से तो भी आप लोगों के बीच में से होते हैं तो आप यह कह सकते हैं कि राजी की सत्ता पूरे समाज के हात्वा में होती है, ऐसा नहीं कि कोई special कोई बर्ग होगा, कि नहीं भाईया सभी व्यक्ति जो हैं, वो गुजरात से होंगे, या सभी व्यक्ति मोधी होंगे, ऐसा नहीं है न, अगर ऐसा होता, तो आज हमारे पूरे देश में मोधी मोधी होत तो यहीं जब आप नुईस पेपर पढ़ते हो कि कोई पार्टिकल पार्टी है जैसे कुछ लोग कॉंगरेस के वा प्रश्ण मार्क चन लगा देते हैं वो क्यों कहते हैं कि कॉंगरेस लोग तंतर पार्टी डोग लोग तंतर तो पार्टी डेमोक्रेसी क्या होती है कि जब भी किसी पॉलिटिकल पार्टी में किसी बिसेस वर्ग या किसी बिसेस रेडी का अधिकार हो जाए तो पॉलिटिकल पार्टी पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को फॉल्लो नहीं करती है तो डेमोक्रेसी कई प्रकार से लेकिन अब हम बहुत जल्दी मैंने एक चैनल बनाया है तो उसका नाम मैंनुस करूँगा आप लोगों के लिए वहाँ मैं पॉलिटिकल साइंस के बच्चों को लेकर चलाया हूँगा यहां से पॉलिटिकल साइंस वाले जो बच्चे उस पर पढ़ेंगे एक अच्छा नाम नहीं मिल रहा था अब दा अकेडमी खोला था राइनी दी विग्यान वालों ने लेकिन अब दा अकेडमी की जगे फन अकेडमी कोई और चला रहा है तो इस प्रकार के सब्दों का चेहन करना या किसी प्रकार के सब्द को अपने संस्थान के लिए चैनित करके उसे लोगों तक पहुचाना ये बड़ा ही बड़ा दुवधा कभी से लगता है मुझे अब चलए लास्ट बात करतें Abraham Lincoln कहते हैं लोगतंत्र लोगों के द्वारा लोगों के लिया किया गया सासन है Lincoln साभ कहते है Government of the people by the people and for the people for the people तो ये प्रकार से ये प्लेटों का खतन हो गया तो ये आपको यहाँ पर नजर आ गया लेकिन एक बात और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ लोगतंतर की दो रूप बताने से पहले मैं कुछ समझ आपको समझाना चाहता हूँ जैसे एक राजनीती विचार के प्लेटो आप लोगों ने सुना होगा तो प्लेटो का स्टेट्मेंट कभी कई पूछ लेता है देखो प्लेटो ने कभी भी कभी लोगतंतर को सपोर्ट नहीं किया प्लेटो कहता है कि लोगतंतर अज्यानता का सासन है अज्यानता तो कभी कभ पूछायाता है कि लोकतंत्र को अज्ञानता का सासन किस ने बताया है तो प्लेटो ने लोकतंत्र को अज्ञानता का सासन का है प्लेटो कहता है लोकतंत्र अज्ञानता का सासन है इसमें कुछ भी नहीं होता यह बेकार है अज्ञानता का राज है यह प्लेटो कहता है और वहीं अरस्तु के बारे में देखेंगे तो अरस्तु भी इसका लोकतंतर का विरोत करता है अरस्तु कहता है कि लोकतंतर निक्रश्टम सासन है मलब सासन का सबसे बुरा रूप तो ये कहता है कि सबसे लो लेवल का सबसे निक्रिष्टम सासन जो है वो क्या है वो बताता है लोगतंतर को अब देखो आप उसी एक बात पूछेंगे कि गुरुजी काही ऐसा काही कहते हैं ये सब ये वहिया ऐसा क्यों कहते हैं ये क्यों कहते हैं कि लोग तंत्र निक्रिष्टम सासन है ये ऐसा क्यों कहते हैं अग्यांता का सासक है ऐसा क्या है आप इसको चाओ तो लिख सकते हो प्लेटो अग्यांता का सासन बोलता है अरस्तु इसे निकृष्टम सासन कहता है इसका कारण क्या है कि प्लेटु और अरस्तु जो पुराने विचारक हैं ये विश्वास करते थे कि राजा कोई इस्पेसल व्यक्ति होता है अब चाय वाले भी राजा बनने लगे इनका ऐसा विचार नहीं था ये कहते थे कि दार्थनिक व्यक्ति राजा होना ची इसमें सास हो वो राजा होना ची है तो चाय वाले कोई गुडवान नहीं मानती थे ये नहीं कहते थे कि कोई ओटो वाला रिक्सा वाला ऐसा कोई राजा हो ऐसा ही लोग मानती नहीं थे इसलिए कुछ political thinker हैं अब इंडिन political thinker की बात मैं अलग से करूँगा कि गांदी जी कहते थे कि वह यह संसद बहाँ है लेकिम अलग dimension है अलग dimension है अरस्तु और प्लेटों से प्रशना आपके एक्जाम में बन जाता है तो कभी भी याद रखेंगे कि अरस्तु ने तो लोगतंत्र को सबसे घटिया प्रणाली माना है सासन की सबसे घटिया तो यह इसके बिपच्च के point है against the democracy बोलते है बिटा यह UGC net exam में आएगा जब प्रोफेसर के exam दोगे उसमें आएगा या फिर आप PZT करोगे टीचर बनोगे सरकारी उस exam में आएगा यह उन exam की class है यह तो आपको इस exam में देखने को यह मिल जाएगा ठीक है तो आप कह सकते हो तो एक विचारक है गेटल यह कभी गेटल कहते हो यह लोगतंत्र का सासन को वह रूप है जिसमें जनसंक्या कि बहुत बड़े भाग को सर्वोच सकती का उपयोग करने में भाग लेने का अधिकार प्राप्त हो जाता है अब सर्वोच सकती यहाँ पर क्या है तो सर्वोच सकती यहाँ पर आपको साब देखने को मिल रही है वो क्या है सत्ता सरवोट सकती है यहाँ पर सकता जो है वो सरवोट सकती है प्यारे बच्चो जो भी विद्यारती जिस यूनिवस्टी से चुड़े हैं कोई पूर्वान चल यूनिवस्टी से होगा कोई सुब्रतो यूनिवस्टी से है जो विद्यारती जिस यूनिवस्टी से जुड़ें अपने यहां के विद्यारतियों के गुरुप बना बना के उनको क्लासिस को प्रोवाइड करें ऐसे नेक काम को आप करोगे तो भगवान आपको भरकत देगा चोटे चोटे गुरुप बनाईए अपने विद्यारतियों के राजनीती विज्ञान के गुरुप बनाईए और बच्चों में गलास को सियर कीज़े दम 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 लगा के एक दम दिखा दो के लोगतंतर की पावर क्या है और राजनीती विज्ञान में लोगतंतर का महत तो क्या है ठीक है तो यह कहता है गेटल तो यह आपको मिल जाएगा लोगतंतर बहुत लोगों की राय के अनुसार कानून का सासन करने पर जोड़ देता है रूल अफ लौ मतलब बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं कि लोगतंतर जो है रूल अफ लौ पर विस्वास करता है तो यह भी कतन सही है लोगतंतर रूल अफ लौई होता एक परकार से अब देख़ो प्यारे बाच्चों यहां से सुरुबात करते हैं कि लोगतंतर कितने परकार का होता है अब आपने दो विचार देखें मैंने आपको Aristotle, Plato, Agist में बताएं हालांके राजनीतिक विचारकों के बारे में मैं अभी इस चैप्टर के अंत में आपको सब लिखा दूँगा कि कौन से कौन से विचारक हैं जो लोकतंतर का समर्थन करते हैं एक चार्ट में और कौन से विचारक हैं जो लोकतंतर के विरुद्ध वाच्चीत करते हैं दोनों प्रकार के विचारकों के सम्मंद में सभी प्रकार की जानकारियां मैं आपको प्रोवैड कर दूँगा ठीक है? चलिए अब आता है लोकतंतर के रूप कितने टैपस अपटी डेमोक्रेसी लोकतंतर कितने ही प्रकार का होता है यह बहुत ही बेसिक प्रशने जो आपके एक्जाम में पूछा जाता है तो एक होता है प्रत्यच लोकतंतर डारेक्ट डेमोक्रेसी एक होता है अप्रत्यच लोकतंतर आपका class में तो देखो direct democracy अब इसको समझेंगे एक वर जरा देखो direct democracy यह है direct democracy एक हो गई और एक हो गई indirect democracy दो प्रकार की democracy दोनों प्रकार की महलाओं को आप देख सकते हैं यह दोनों democracy है अब direct democracy और indirect democracy में क्या difference है इसको हम जानते हैं पड़ते हैं, तो प्रत्यच लोगतंत्र क्या होता है? जहां जनता है, यह जनता है, यह पीपुल है, आम लोग है, आप लोग है, मेंगो पीपुल ओफ इंडिया, तू, में, राजा, राजू, कुवेर, छेदी प्रसाद, काका विहारी, अम्मानी, गीता, मीना, लल्लू, उल सब, जनता है, और जनता, जब बोड के माद्यम से अपने रूलर को चुने, तो उसे कहते हैं, टरकड डेमोकरेसी, टरकली चुन ले, कोई भीच मेए लफडा नहीं, और जब जनता, जो है, जनता क्या करे, कि अपने द्वारा जनता क्या करे, अपने प्रत्निदियों को आपी ने, बिवेक ने, चारू ने, बिक्रम ने, छेदी ने, मुन्ना ने तब इसको चुना? पपू को चुना. अब पपू जो है, उप पपू को चुनत है, तो पपू चुनता है जाके मोधी को. ये क्या है वहिया? तो ये है एक प्रकार से, इंडारेक्ट डेमोक्रेसिया. प्रणाम, प्रणाम, बिवेक सैनी जी, प्रणाम. ठीक है? चलिए. अब मैं आपको और गहराई में बताता हूँ, देखा, प्रतच लोकतंतर के बारे में क्या है? इन नोट्स आपको प्रोवैड होंगे, लेकिन अउनली पेड़ क्लासेज में. और जो पेड़ क्लासेज चल रही है, उसकी फीस बहुत कम रखी है. मातर 4,000 रुपे फीस है पेड़ क्लास की, हालांकि ये बड़ा, मतलब कम कर दी गई है, क्योंकि ये 5,000 रुपे रखी थी मैंने बारत तारीक तक, लेकिन अब अपने जो है प्रकार से हट से मैं ये कम करके 4,000 करनी पड़ी है, दो से तीन दिन रहेगी, इसमें जो डेली ग्लासेज चलेंगी, आपकी वो ऑनलाइन चलेंगी, प्लस वीक में दो बार आपके साम जूम सेशन होगा, जिसमें कि आपक आप कर देंगे, यह दो इस्टॉल्मेंट में भी आप इसे पेमेंट कर सकते हो, तो आप इस नंबर पर जानकारी ले सकते हो, इस नंबर पर आप जब कॉल करोगे 78917, तो आपको जानकारी मिलेगी, इस जानकारी की माद्यम से आप सभी क्या कर सकते हैं, 87000-78917, इस जानक प्लस application की class का link daily आपको प्रोवाइड होगा classes की timing साम को 5जे होगी जो कि daily आपको class मिलेगी नेट की त्यारी करने तो करिए ना लनकुमार जी कहा ही टेंसन ले रहे हो नेट कोई सा टप है निकाल लीजिये ना ठीक है दीजिये net exam दीजिये आप call कीजिएगा मेडम बता देंगी सवी जानकारी आपको provide करेंगी चलिए आए देखते हैं पर तेट्च लोग तंत्र सवी नागरिकों के सासन में कार्यों में भाग लेते हैं तो जो direct democracy होती उसमें क्या होता है कि जितने भी नागरिक हैं पर एक्जामपल जैसे आप सव नागरिक हो तो सवी नागरिक जो है सासन के कार्यों में डरेकली भाग लेते हैं अब देखो किसान बिद्यक आया तो उसमें आपने तो भाग नहीं लिया आपके MP ने भाग लिया आपके पास तो भाग नहीं गया तो यह जो होता है यह आप यहाँ प्रोपर तरीका से देख सकते हैं तो डरेक्ट डेमोक्रेसी में आप एक चीज को नोटेस करेंगे कि आप डरेक्ली भाग लेते हो लेकिन भारत में डरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है इसलिए आप डिरेक्ट भाग नहीं लेते आपके प्रतनिदी जो हैं वो डिरेक्ट भाग लेते हैं कौन पप्पू जो MP हैं वो भाग लेंगे आप भाग नहीं लेंगे आप हमारी बात को समझे तो यह है डिरेक्ट डेमोकरेसी एक प्रकार से जगडे में डिरेक्ट ली खु इसके बारे में स्टेटमेंट का है जैसी हिरन सौने का है कि लोकतंत्र सुद्ध रूप से एक सरकार है जिसमें जनता प्रतिंदियों के बिना संप्रवता का प्रयोक करती है यह प्रतेच लोकतंत्र के बारे में कहता है ठीक है तो कभी-कभी एक्जाम में बनता है हाँ, 4000 रुपे only polity की फीस है बिटा, यह political science है polity नहीं है, polity political science को इतू सा भाग है यह political science है इसमें आप रहनीती विज्ञान पड़ोगे, तो इसमें आप Indian political, जैसे इसमें क्या-क्या पड़ोगे आप इसमें आप पहले political thought पड़ोगे रहनीती विचार पड़ोगे उसके दो भागें, best and political thought और Indian political thought फिर आप इसमें मतलब political thought तो यह की होगे है best and political thinker और Indian political thinker फिर आप modern political thinker को भी जानोगे political thought को जानोगे फिर आप IZP पड़ोगे कि भारत का सम्दान कैसे है सासन कैसे है फिर इसके साथ आप पड़ोगे कि भारत तो ठीक है comparative politics, कनेडा का सम्दान कैसे है अमिर्का का सम्दान कैसे है बिडिन का सम्दान कैसे है फिर आप जानोगे comparative politics अपनी बाली सुन्दर है तो दूसरों की कैसी है फिर आप इसमें पढ़ोगे पबलिक एड्मिस्टेशन लोग प्रसासन उसमें दो चीजें इसमें इसमें को थोट आती है और एक इसका हिस्सा IGP से आ जाता है इस सारी की सारी चीजें आपको इसमें सारी की सारी चीजें जाननी और पढ़नी है बहुत बढ़िया ठीक है तो इस क्लास वंडे के लिए नहीं है UGC NET के लिए है चलिए आप इसका प्रयोक कर सकते हैं अब आता है देखो प्रत्यच लोग तंत्र के कई प्रकार के टूल होते है इतनी गहराई में आप राइनिती विज्ञान में पढ़ सकते हो प्रत्यच लोग तंत्र के कई प्रकार के साधन होते ये एक्जाम में UGC NET में प्रशन कई बार पूछा गया है कि निमलिखित में से दिये गे साधन जनमत संग्रे इनिसेटिव प्रत्यच लोग तंतर में पाय जाते है डारेक्ड डेमोक्रेसी में पाय जाते है तो सीधा राइस्तान फर्स्ट ग्रेड, UGC, PZT में सीधा प्रशन बनता है कि प्रत्यच लोग तंतर के 4 साधन काउं से हैं निमलिखित में से किस प्रकार का साधन किस परकार के लोगतंतर में पाया जाता है तो प्रत्यच लोगतंतर में आपको देखने को मिलेगा एक तो मिलेगा आपको जन्मत संग्र है ठीक है एक मिलेगा आपको इनसियेटिव जिसे आप कहते हैं एक मिलेगा प्लेवी साइट और एक होता है recall अब इनके बारे में थोरोली पड़ना है फिर हम बात करेंगे अपरत्य चलोक तंतर के बारे में जो भारत में है भाई बारत की जो डेमोक्रेसी हो कैसी है अपरत्य चलोक तंतर है तो आप जो है इन चीजों के बारे बिवने परकार से जानोगे और पढ़ोगे तो इसमें देखो जन्मस संग्र है यह आपको दिखा डेमोक्रेसी है तो डेमोक्रेसी पहले चला करती थी है अभी भी जो छोटे छोटे देश हैं उनमें आपको डेमोक्रेसी देखने को मिलेग भाई देखो एक बात समझो, अब एक परिवार है, संयुक्त परिवार, तो संयुक्त परिवार में बड़ा परिवार है, संयुक्त परिवार है, तो जो परिवार का मुखिया होता है, उसे छोटे बच्चे डिरेक्ट ली बात नहीं करस्पाते हैं, क्योंकि बड़ा परिवार है और दाधा जी दाधा जी होते हैं लेकि जब छोटा परिवारह होता है तो छोटा बच्चPP दाधा जी तुनंत कहता है दाधा di दाधा जी तोौ पिलाओ ना मेले लिए तहो आपको बताता हूं उमरवन है जनमत संग्र है ये क्या होता इसे आप कहते रेफरेंडम या आप इसको नाम देते हैं प्यारे साथियो जनमत संग्र है बिवेक सैनी जी मैंने आपकी बास सुन ली आप क्या कह रहे हैं बिवेक सैनी जी अमें लगता है आप कुछ और कह रहे हैं सर अगर डिस्टेंस एजुकेशन कर लें क्या डिक्यूमेंट बेटा ये बात है ना आप फोन करके पूछोगे तो मैं बता पाऊंगा अच्छे से क्लास में मैं इसके उपर लेक्चर दूँगा डिस्टेंस एजुकेशन अगर कर लें तो क्या डिक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी नहीं नहीं बिलकुल नहीं होगी UPSI में 111 कुशन है बताएं प्लीज बाबू 111 कुशन थोड़े कम है अगर जनरल के डिग्री से हो लें किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी हाँ PGT Digital Podcast Science मैं खरा रहा हूँ साक्या क्लासे जी आप बिलकुल इंजोई कर सकते हैं सेनी जी कोई समस्या पता है मैं चाहता तो इसे YouTube पे फ्री क्लास दे देता आपको परन्तु YouTube पे क्या समस्या है कि हर व्यक्ति अपनी डरेक्ट तरीका से प्रत्यच लोगतंत्र है YouTube, प्रत्यच लोगतंत्र, जहां जहां जनता डरेक्ली अपनी बातचीत कम्यूनुकेट करना चाहती है, वो जिसकी भी बातचीत हो, लेकि अधिक जनसंख्या में, अधिक बच्चे जब पढ़ रहे होते हैं और प्रत्यच लूप से हर बच्च आपने बागेदारी चाहेगा, तो क्या क्लास सही से चलेगी, नहीं चलेगी, इसलिए अप्रत्यच या प्राइविट लोगतंत्र क्रियेट किया जाता है, उसी को कहते हैं आप पेड़ ग्लास, कोई अंतर नहीं होता, बस उसमें क्या हो अब एक नमबर मैं भी अपने पास लेने वाला हूँ, एक फोन नमबर मैं भी अपने पास रखूँगा, जिसे मैं उठाया करूँगा, लेकि मुझे बस समय कम होता है सर्मनेक्ष्ट कितने पेड़ का एक्जाम देना पड़ता है, नेट में, बावु दो ही पेड़ होते हैं नेट में, चलिए आईए तो सुर्जालेंड जो है, इसमें कैंटरों से प्रत्यच रजातंतर पर चलित है, इसमें चोटे-चोटे कैंटरों होते हैं, उसके माध्यम से प्रत्यच लोगतंतर चलता है, तो सुर्जालेंड बरतमान में प्रत्यच लोगतंतर का क्लासिकल एक्जामपल है Classical का मतलब हुआ यह आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा सुर्टिजल लेंड में प्रत्यच प्रजातंत्र पर ब्रुक्स ने लिखा है सुर्टिजल लेंड राजितिक सहसापूर कार्रेयों की प्रयोग साला है उसे प्रजातंत्र देशों की सिक्षा मिलती है एक प्रकार से यह कहा जाता है कि सुर्टिजल लेंड जो है न यह प्रजातंत्र का घर है या प्रजातंत्र की प्रयोग साला इसको कहा है तो कई बार कुशन पूछा जाता है कि ब्रुक्स ने लिखा है या कौन से बिग्यानिक ने ये का है कि सुर्जालेंड लोग तंत्र की प्रयोग साला है सुर्जालेंड राजनिती की प्रयोग साला है लोग तंत्र की प्रयोग साला है उसका सबसे बड़ा important point क्या है कि वहाँ पर direct democracy है और जनता प्रत्यच रूप से सासन में भागेदारी सुनक्षित कर पाती है कितना बच्चा देख रहा है बहुत बढ़िया बेटा बहुत बहुत बढ़िया लिखें अधिक कमेंट कम करें लिखें अधिक सभी के सभी अधिक से अधिक विद्यारती लिखें वास समझ मागे मेरे प्यारे बच्चे चलिए ठीक है तो यह हो गया प्रत्यच लोग तंतर के बारे में पॉइंट तो कल से आपकी class यूटूब पे नहीं होगी अब सिर्फ पेड होगी ओनली क्या होगी आपकी class सिर्फ पेड होगी अब सुर्जालेंड ने प्रत्यच लोगतंत्र प्रजातंत्र का घर मानाया था सुर्जालेंड को कायाता है कि डेमोक्रेसी का घर है एक प्रकार था जो डेमोक्रेसी है उसका घर है ठीक है? तो कोई समस्या नहीं है हाँ उसके लिए भी है आप सभी स्कलास में जुड़ सकते हैं जो भी आपके साथ कें ब्रैस कहता है कि विश्व में आदुनिक लोक्तंत्र की अध्यन की द्रस्थी से स्वर्जलेंड सरवादिक महत्पूरे और क्यों महत्पूरे क्योंकि ये प्रकार से इसमें आपको बता जाता है कि जनता ड्रकली कैसे भागिदारी ले सकती है जनमत संग्रे का अर्थ है लोगों के पास कानून को अंतिम सुईकार देने की सकती है यो कई प्रकार के होते हैं अब मैंने आपसे कहा चार प्रकार के इसके मॉडल है तो एक होता है जनमत संग्र है अब जनमत संग्रे क्या होता है referendum जो है इसके दो टैप आपको देखने को मिलेंगे एक होता है अनिवारे जनमत संग्रे एक होता है वेकलपिक जनमत संग्रे अनिवारे वेकलपिक जनमत संग्रे होता है कि जहां जनता के द्वारा ही कानून का निर्मार किया जाएगा उसे आप कहते अनिवार जन्मत संग्र है कंपलसरी रेफरेंडम और वेकलपिक क्या होता है वेकलपिक होता है अनिवार जन्मत संग्रे में आपको मैं पढ़ाऊंगा तो अनिवारे होता है जहां जनता ही कानून का निर्मार करेगी ठीक है जैसे अबारे देश में मालो किसान बिल मला तो किसान बिल को जनता ही बनाएगी अनिवारे हो गया और वैकल्पिक होता है कि जिसमें जनता की पास वैकल्प होगा कि जन्ता ने बाद में उसके इखलाब आंदोलन किया तो कानूर रद्ध हो जाएगा यह जन्ता उसमें भागेदारी जन्ता की चेक किया सकती है तो जन्मत संग्रे के आपको दो प्रकार देखने को मिलेंगे ठीक है? देख रहे हैं आप? अगर आपसे कभी पूछे कि जन्मत संग्रे का बरत्वाने प्रयोग कहा होता है? सुर्जल लेंड में होता है जिसमें जन्ता डिरेक्ली बोट करती है किसी भी कानून के जन्मार के लिए तो इसे कहते हैं जन्मत संग्रे है मतलब जन्ता का संग्रे है तो जन्मा संग्रे दो प्रकार का आपको देखने को मिलेगा एक होता है अनिवार या कंपलसरी रेफरेंडम एक होता है मेरे प्यारे भाई एक होता है वेकलपिक रेफरेंडम तो अगर आपसे पूछे गुरु जी अनिवार रेवाला कौन सा है तो अनिवार रिवाला होता है जिसमें बिदाय का द्वारा पारित कोई भी बिद्येक पर तब तक कानून नहीं बन सकता जब तक जनता संग्रेकी माद्धं से उस कानून को पारित नहीं करती है तो भारत में तो नहीं है नहीं कानून का जो निर्माड है वो तब तक नहीं होगा साहब जब तक जनता उसका निर्माड नहीं करेगी और वैकलपिक कौन सा है वैकलपिक समझ रहे हो तो वैकलपिक जनमत संग्रे होता है आपको इसके बारे में भी एक नोट मिल जाएगा लिखा हुआ सर वेकलप पर क्या होता है इच्छुक विधायका द्वारा पारित कानूनों को जन्मत संग्रे के माध्यम से जनता पारित करवाना जनता की इच्छा पर निर्वर करता है कि जनता चाहे तो करवाए जनता ना चाहे तो ना करवाए बिनेक सेनी जी लेकर आये हैं और सब्जेक्ट सर जी बिलकुल जी भाई साब अभी राजनीती विज्यान आप ले लीजी है क्योंकि UPSC में GS अलग चीज है राजनीती विज्यान अलग चीज़ है पेट का क्लास एप्लिकेशन पे लेंगे वो जूम के माध्यम से भी चलेगा आप उसमें जल्दी से अडमिसन करा लें उसके बाद क्लासे स्थार्ट हो जाएंगी आपकी अधिकसादे बिद्यारतियों को बताएं तो एच्छ जनमस संग्रे और वेकलपी जनमस संग्रे तो आप से UGC Net पर प्रस्ण बनता है कि वेंगला संग्रे कितनी प्रकार का होता है दो प्रकार का होता है एक अनिवारे और एक वेकलपिक है अनिवारे में कोई भी कानून नहीं बनेगा जब जनता नहीं चाहेगी अनिवारे वेकलपिक क्या हो गया कानून का निर्मार कर सकते हो जनता की इच्छा पर निर्मार करता है कि जनता चाहेगी नहीं चाहेगी जनता के बिना चाहे भी कानून बन सकता है जनता चाहे तो उसको बाद में कानून के ओपर जनमस संग्रे बिठा सकती है तो सुरिजल लेंड में बिधायका द्वारा पारित कानून 90 दिनों के बीतर 50,000 मददाताओं या 8 केंटों की मांग करता है तो उसकानून को जनमस संग्रे के लिए प्रस्तोत करना होता है जैसे भारत है अब भारत में कानून बना किसान अंदोलन हुआ लेकि किसान बिलपे सरकार कितनी लेड सेची ऐसा नहीं होता सुरिजल लेंड में क्या है कि कोई पानून अगर पारित हुआ है तो नब्बे दिनों के बीतर मतलब तीन महीने के बीतर अगर पचास हजार मत दाता ये कहते हैं कि ये कानून सही नहीं है तो उस कानून पर जनमस संग्रे होता है ये अच्छु को गया मतलब ये जो है ऑप्सनल रेफरेंडम है एक होता है कमपल सरी कमपल सी तो बनी नहीं सकता जब तक जनता नहीं चाहेगी तो ये दो प्रगार से आपको देखने को मिल गया ये इसे कहते हैं बिटा लोग इसलिए कम लाएव हैं क्योंकि जनमस संग्रे पढ़ रहे हो पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हो तो अब भरतमान में आगे की जो पॉलिटिकल साइंस की क्लास होंगी वो मेरे नई चैनल पे आपको देखने को मिलेंगी राहिनिती विज्ञान की क्लास का चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया विड़ा लिंक description में link दिया, उस पर आप click करो उसी channel पर classes चलेंगी political science की, तो प्यारे बच्चों वहीं से आप class ले पाओगे, राईनीती विज्ञान की political science academy उस channel का नाम है political science academy अभी search में नहीं आ रहा होगा तो search में आ जाएगा नाम है political science academy यह आपको देखने में भी आप जाओगे तो आपको दो देखने को मिलेंगे जोई विद्यारती मुझे देख रहे हैं क्योंकि यहां देखो constable की विद्यारती है लेकपाल की विद्यारती है तो चैनल का नीज जो है वो चेंज जुआ है इस पर मैत भी चलता है, रिणी भी चलती है जो जो फिद्यारती यूज़ीसी बजिशिझा नइट वाले क्यूं की तो यह तो बरानी लग रहा है एंदी भी चलती है तो यह जब आप मोभी सिचा चैनल पर जा ओगे तो प्यारे बच्चो इसी मोभी सिचा चैनल पर आप यहां क्लिक करोगे तो click करने के बाद आप जब channels में जाोगे जैसे यह movie सिच यह आप इसके channels में जाोगे नहीं यह हाँ आपको दो channel नज़र आएंगे काही click नहीं हो रहा है आपको दो channels नहीं नज़र आएंगे और example नहीं पर बताना चाह रहे थि और यह क्या हो रहा है तो यह जो चैनल है na political science academy इसको आप लोग सभी के सभी subscribe कर लेंगे political science academy यह मेरा channel है paul science academy ठीक है you can join this channel love you to all of you नमस्कार अभी आप बोल रहे थे क्या दिखायो जणा अभी आप बोल रहे थे क्या है अभी आप बोल रहे थे क्या है कि आप बात कर लेना कोई समस्या नहीं आगी तो यह आपका हो गया पब्लिकली आज आज आप देख सकते हैं इसको यह प्लिकल साइंस अकेडमी आप ले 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 बेच आपका स्टार्ट हो चुका है राजनीती विज्ञान का पलासेज रहा उसके लिन आपके लेना कोई तो आप बिल्कूल भी देजी ना करें अगर बिल्कूल भी देजी करोगे तो देजी आपकी खतरनाक साबित हो जाएगी वैस पुरिल भी देजीआ इन्फोरमेशन आपको दुबारा से दे देताु हूँ देखो राजनीती विज्ञान का बेच है यह मैं समझे ले ना पॉलिटी का है पॉलिटी की मा है यह देखो राजनीती विज्ञान सुन लो कई बच्चे गलती कर देते हैं फिर बोलते हैं गरुजी यह रहा बेच किसका है राजनीती विज्ञान का है क्या बोलते हैं इसको Paul Science बोलते है ठीक है और Polity क्या है Polity इसका छोटा सा हिस्सा है ठीक है तो उसको आप छोड़ो Polity तो आप मुझसे पढ़ रहे हो 199 रुपे में 500 रुपे में UPSC वो GS का पार्ट है न Polity तो Polity GS का पार्ट है तो उसका बैच में UPSC का लगसे लाओंगा Polity Special का राजनीती जो विज्ञान है यह जो आप देख रहे हो यह अलग है यह आप किसके लिए आप बनना चाहते हैं प्रोफेसर UGC NET क्वालिफाई करेंगे आपने MA कर रखा है आपने MA कर रखा है आप बनना चाहते हैं PZT Teacher तो आप इसे क्वालिफाई करेंगे आप इन सब चीजों के लिए आप इसको ले सकते हैं प्लस आप UPSC में Optional Subject आप ले रहे हो तो आप इसे ले सकते हैं इसका सलेवस बहुत है ठीक है तो इसकी जो फीस है बरतमान में वो बैच सुरू होने से पहले 4000 रुपे है उसके बाद इसकी फीस 5000 रुपे रखिए पहला बैच है अगली बार से इसकी फीस किसी भी कीमत पे 10 से 12 जार से मैं कम नहीं लूँगा इसमें बहुत महनत का काम है बहुत महनत है इसमें इसमें आपको नोट सम प्रोवाइड करेंगे जो क्लास चलेंगी वो एपलिकेशन पर चलेंगी प्लस इसके साथ क्योंकि यह जो है इस्पेसल क्लास है इन बच्चों से मैं जूम पर जूम पर भी आपका सैसन होगा जूम पर भी आपकी क्लास होगा करेंगी वीक में हो सकता है एक बार दो बार जूम के आपके सैसन होंगे जिससे कि आप चीजों को समझ पाएं फेस टू फेस चीजों से कंडेक्ट हो पाएं क्योंकि देखो आदनिक दुनिया में तुम केमरे के बहार हो जो camera के बाहर तुम्हे political science पढ़ा दें तुम्हे camera के दुनिया में तुम्हे UPSC पढ़ा दें तो फिर ये मान के चलो कि तुम जीवनवर में कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा तो camera की बाहर की दुनिया से नहीं इस पर अधिकतम classes में zoom पे लूँगा तो वो उसके मादियम से आप जुड़ जाएंगे आप जब payment कर देंगे इस number पर आप call कर लेंगे इस number पर call करकी आप payment करेंगे और जैसे आप इस number पर payment कर देंगे 87000 पर तो जो हमारा basically जो हमारा staff है वो आपको एक group में जोड़ेगा और उस group में आपको डेली क्या मिलेगा लिंक मिलेगा उस लिंक पर आप क्लिक करके क्या कर पाएंगे आप अपनी जूम क्लास प्लस आपकी जो पेड़ क्लास है उसका आप आनंद उठा पाएंगे डेली के डेली तो अधिक सदिक विद्यारती आपकी एडमिसन ले तब इसमें थोड़ा मज़ा आएगा जिस भी यूनिवस्टी से आप ब्लॉंग करते हैं एक मिनट रोको सर ठीक है रोज क्लास चलेगी सर हां रोज सुछ संध्या जी बहुत बढ़िया ठीक है डेली क्लास कीजिएगा हां डेली ग्लास में होगी डेली ठीक है तो यह क्लास की टामिंऔ लेकिन पांच बजह रहा करेगी प्यारे बच्चे कोई डाउट किसी को जनाब कोई डाउट है आपको बोलो भाई कोई डाउट है इसी को कुछ पूछना आए पूछलो भाई बहुत बढ़िया कुछ पूछना है? बताओ भाई आप पूछलो जो पूछना है पूछलो मत पूछना कभी दुबार क्यों भाई? Very nice sir रभी कुमार जी कह रहे है very nice sir वो कहते हैं ना मत पूछना कभी दुबारा कि तुम मेरे क्या लगते हो मत पूछना कभी दुबारा कि तुम मेरे क्या लगते हो जैसे दिल के लिए धड़कन जरूरी है जैसे दिल के लिए धड़कन जरूरी है वैसे मेरी सांसों के लिए तुम जरूरी हो ठीक है तो इसी के साथ लेते हैं विदा ग्लास को एंजोई की ज़र मिलते हैं ग्ली ग्लास में भबाय नमस्क्राइब